दरसल बतादे गटन धानस से सगंज छेत्र अंतर गट करहल चौराहे के पास बुद्वार के सुबह निर्मारादीन बिल्डिंग में एक अज्याद व्यक्ति का शब मिलने से हरकभ मच गया वही जानकारी होने पर अस्पताल के लोग मौके पर पहुंच कर शब की पहचान करने लगे घटना की जानकारी की सुचना पर ठाना प्रभारी सिर्शा गंज तता छेत्र अदिकारी प्रवीन कुमार तिवारी सहित डॉग स्क्वेट टीम एवं फॉरेंसिक टीम ने मौके पर पहुंच कर जानस पर ताल शुरू कर छेत्र अदिकारी ने बताया थाना सिर्शा गंज छेत्र पियर पी को सुचना मिली की इटावा की ओर जारे वाले एनस्टू मार्ग पर बने एक निर्मारा धीन बिल्डिंग में एक अग्याद व्यक्ति का शब पड़ा है वहीं व्यक्ति की उम्र लगबग 35 वर्स वताई जा रही है जहां व्यक्ति के शब की पहचार नहीं हो सकी वहीं म्रतक बॉड़ी के शब को पुलिस ने पोस्ट मार्टम हेतू भेज कर अग्रिम विदिक कारिवाहिव कर म्रतक के शब को पहचान कराने के प्रयास किये जा रहे हैं तो रुजवास से समवात अधा सशीन जायन की रिपोर्ट एसके एच निउज यहाँ पर एक अपने ग्राम रुदावली पर एक करेल चौराए के पास में निर्माना दीन बिल्डिंग है तो सुवे सूत्रों से पता लगाता कि यहाँ पर एक सब पढ़ा हुआ है जिसकी मौक पुलिस को खबर की गई थी पुलिस ने मौके पर आई वह च्छान भी इनकी जानकारी भी ली कि सायद कोई परशित इसका मिल जाए तो कोई नहीं मिला फिर उसके बाद अग्यास सब को पुले सपने साथ पूस्ट माडब के लिए लेके चली की लिए इसे यह सुबह चेह साड़े चेह पर पता लगाता लेकिन बॉड़ी को देखके लग रहाता है सामके नो दस बजे की बात हो